Hello everyone, welcome to our YouTube channel. In this video हम डिस्कस करेंगे Joule Thomson coefficient ideal gas के लिए एंड inversion temperature की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया था, हमने पढ़ा था कि जूल थॉम्सन कोफिशिएंट क्या होता है, कैसे हमारे हमने real gas को एक्सपेंड किया था high pressure to low pressure, हमने म्यू जे टी की वैल्यू कैलकुलेट की थी, हमने कुछ केसेस डिस्कस की थी। I hope आपको समझ आया होगा। ठीक है, अब इस वीडियो में हम क्या कैलकुलेट करेंगे, हम जूल थॉम्सन कोफिशिएंट की वैल्यू, जैसे हमारे जो यूनिवर्सिटीज एग्जाम है उसमें पूछ लेते हैं कि टू या थ्री मार्क्स में या फाइव मार्क्स का कंप्लीट क्वेश्चन आ जाता है कि जूल थॉम्सन कोफिशिएंट बताइए क्या है, तो कंप्लीट आपको पहले वो डिस्कस करना पड़ेगा, म्यू जे टी की value calculate and ideal and real के लिए पूछ लेते हैं and also calculate inversion temperature. ठीक है, अब देखिए ये आपको पता है, कुछ थिंग्स आपको पता होना चाहिए। हमें पता है कि ideal gas में जो इंटरमोलिकुलर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ना गैसेस के बीच में, वो हमें पता है ऑलमोस्ट क्या होता है, नेग्लिजिबल। जब कोई भी आपकी ideal gas है ना एक्सपेंड होती है एडियाबैटिकली, हमने देखा था लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था जो प्रोसेस था वो एडियाबैटिकली था, मीन्स हीट वहाँ पे कांस्टेंट थी, सिस्टम जो सराउंडिंग कोई भी हीट का एक्सचेंज नहीं हो रहा था। ठीक है, अब हमने पता है कि ये हमने देख लिया था कि इंटरनल एनर्जी किसका फंक्शन होती है, एंथैल्पीज वगैरह, वो आपको सब कुछ पता है। ठीक है, अब इस वीडियो में हम क्या करेंगे, हम जो जूल थॉम्सन कोफिशिएंट है ideal gas के लिए कैलकुलेट करेंगे, inversion temperature की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, वो वैल्यू होती है वैसे T I equal to two A by R B. जो ए एंड बी होते हैं ना, या वंडरवाल कॉन्स्टेंट्स होते हैं, वंडरवाल इक्वेशन की हेल्प से हम कैलकुलेट करेंगे। हमने केसेस पढ़े थे कि जो म्यू जे टी है, जो वैल्यू निकल वो जीरो होता है, वो inversion temperature की कंडीशन होता है। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए लास्ट ये क्या होता है आपका, म्यू जे टी की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली थी, क्या आया था आपका minus one upon C P curl H by curl P T, और ये किसके इक्वल होता है म्यू जे टी वैसे, curl T by curl P at constant enthalpy. Define करना चाहे तब डिफाइन कर सकते हो, change in temperature respect to pressure at constant enthalpy. ठीक है, देखिए हमने ये देख लिया म्यू जे टी की वैल्यू क्या होती है, एंड हमने ये देखा था कि जो ideal gas के लिए म्यू जे टी की वैल्यू क्या होती है, जीरो। ठीक है, ये आपको इतना पता है, एंड ये हमें पता है, देखिए एंथैल्पी क्या होती है, H is equal to U plus P V. ठीक है, अब इस इक्वेशंस में हम एच की वैल्यू पुट करेंगे। अब इसके फर्स्ट मान लीजिए तो क्या हो जाएगा आपके पास, mu J T equal to minus one upon C P into curl H की जगह ये वैल्यू पुट कर सकते हैं हम, हमें पता है एंथैल्पी किसकी इक्वल होती है, internal energy plus P V, तो you plus में पी वी बाई कितना है, curl P at constant temperature. तो इसको हम सेपरेट कर सकते हैं, curl U by curl P plus curl, तो कितना आ गया minus one upon C P curl U by curl P at constant क्या था आपका temperature, प्लस क्या आ गया curl P V by curl P at constant, curl mean small change, curl P V by curl P at T. ठीक है, अब इस टर्म में हम क्या करेंगे, देखिए हमारे पास ये वैल्यू तो है नहीं curl U by curl P की डायरेक्ट, लेकिन हमें ये पता है कि जो curl U by curl V है इसकी वैल्यू हमारे पास है, क्योंकि हमने जूल्स लॉ के अकॉर्डिंग हमने निकाला था change in internal energy respect to volume जब कांस्टेंट temperature पे, तो ideal के लिए क्या आया था आपके पास जीरो। तो इस टर्म में हम क्या करेंगे कि हम ये वैल्यू बनाने के लिए टर्म तो आप कर्ल we से मल्टीप्लाई कर दोगे, कर्ल we से डिवाइड कर दोगे, कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो अब क्या हो जाएगी टर्म, देखिए minus one upon C P curl U by curl P है। अब देखिए हमने क्या कर दिया, multiply and divide curl V, कुछ भी इफेक्ट नहीं पड़े, ऊपर भी वही चीज़ सेम, ठीक है। क्या है कांस्टेंट temperature प्लस कर्ल जो P V by curl P at constant temperature. अब देखिए हमें पता है curl U by curl V, अब ये टर्म देखिए curl U by curl V at constant temperature क्या हो जाएगी, इसको सेपरेट कर लीजिए आपका कैसे, minus one upon C P curl U by curl V at constant temperature, एक टर्म तो ये होगी, एंड सेकंड क्या हो गया पास curl V by curl P at constant temperature, plus में ये टर्म आपकी है ही क्या, curl P V by curl P at constant temperature, ठीक है। अब हमें पता है कि ideal gas के केस में हमने जूल्स लॉ से देखा था कि जो curl U by curl V at constant temperature क्या था, जीरो, तो ये जीरो पुट करेंगे तो जीरो इंटू समथिंग जीरो, तो क्या टर्म बच गई आपके पास, ये चीज़ जीरो की, ओनली क्या बचा हमारे पास, curl P V by curl P at constant temperature equal to zero. अब हमें एक चीज़ पता है कि ideal gas के केस में जो पी वी होता है आपका वो क्या होता है, कांस्टेंट, तो that mean constant का डेरिवेटिव करोगे, पी वी कांस्टेंट है तो क्या आ जाएगा आपका जीरो। तो हमें क्या चीज़ आ गई हमारे पास, जो म्यू जे टी की वैल्यू निकाली थी हमने, किसके लिए क्या प्रूव कर दिया हमने, जीरो। ये हमने देखा था कि म्यू जे टी की वैल्यू जीरो होती है किसके लिए, ideal gas के लिए। यही आपकी inversion temperature की कंडीशन होती है। inversion temperature वो होता है जहाँ पे गैस ना ही तो हीटिंग शो करती है ना ही कूलिंग। हमने दो साइन देखे थे, देखिए म्यू जे टी आपका एक positive sign negative sign. Positive में हमारे क्या दिखाती है, कूलिंग। पॉजिटिव मीन्स क्या है देखिए, and curl T by curl P, इसका मैं चेंज इन temperature, इसको आप ये लिख सकते हो जैसे T two minus T one by P two minus P one. And एक चीज़ और नोट कीजिएगा, जो कर्ल पी है वो ऑलवेज नेगेटिव रहेगी। जो कैसे, क्योंकि हमने क्या डिस्कस किया था, जैसे ये था आपका सिंपल, एक मिनट रिव्यू कर लेते हैं, ये आपका बीच में पार्टीशन था, हमने एक पिस्टन यहाँ लगा रखा है क्या, यहाँ पे हमने जो गैस फील कर रखी थी P one V one temperature T one, और यहाँ पे आपका P two V two T two ये था। हमने देखा था कि जो पी वन ज़्यादा था, क्योंकि हम गैस को एक्सपेंड करवा रहे थे, यहाँ पे इंसुलेशन कर रखा था एडियाबैटिक कंडीशन, गैस का हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे हम एक्सपेंड कर रहे थे, that mean P one greater था पी टू से, तो that mean क्या हो गया, P two minus P one करेंगे, पी वन अगर ज़्यादा है तो हम कम में से ज़्यादा करेंगे तो क्या चीज़ आएगी, नेगेटिव आएगी, तो आपका कर्ल पी ऑलवेज नेगेटिव रहेगा। अब T two and T one की कंडीशन देखेंगे, ठीक है। अब देखिए T two, if T two greater है टी वन से, ठीक है, तो ये वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव। टी टू अगर ज़्यादा होगा टी वन से तो पॉजिटिव, तो ऊपर positive, and curl P always negative, तो ये ऑलवेज क्या टर्म आ गई, negative. Negative means heating show करेगा आपका। एंड पॉजिटिव कब आएगी, जब आपके पास कर्ल पी भी नेगेटिव है एंड जहाँ पे टी वन ज़्यादा हो टी टू से, तो दोनों नेगेटिव तो पॉजिटिव, तो जब वो कौन सी कंडीशन हो जाएगी आपकी कूलिंग की, तो गैस जब कूलिंग शो करेगी, ठीक है। एंड नेगेटिव में हीटिंग, एंड जीरो मीन्स ना ही तो हीटिंग शो करेगी ना ही कूलिंग, ये कंडीशन होती है आपकी एंड यहाँ पे जो आपकी जो real gas है वो भी बिहेव करने लग जाती है ideal, एंड ये inversion temperature की भी कंडीशन होती है, ठीक है। अब हमने देखा है कि joules Thomson cofficient निकाला है ideal gas के लिए। अब हम नेक्स्ट कैलकुलेट करेंगे inversion temperature की वैल्यू, जो टी आई होता है ना, two A by R B, ये कैलकुलेट करेंगे with the help of van der Waals equation, ठीक है। अब हम कैलकुलेट करेंगे Joule Thomson coefficient van der Waals equation of state. ये आपको स्टेटमेंट मिलेगी बुक में, ठीक है, ये चैप्टर। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे हम inversion temperature की वैल्यू निकालेंगे जो two A by R B है वो शो करेंगे कैसे आई आपकी, एंड हम joules Thomson cofficient जो म्यू जे टी है वो in term of van der Waals constant की टर्म में हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। फर्स्ट हम किसकी हेल्प लेंगे, हमें पता है van der Waals equation क्या होती है, van der Waals equation P plus A by V square V minus, आपने एक ऐसे स्टेट में पढ़ा पे होगा, V minus R B equal to R T, N होता है ना यहाँ पे, N number of mole one है तो यहाँ पे N one, P minus V equal to R T, ठीक है। अब अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए तो क्या हो जाएगा आपके पास, P V plus A by V minus P B, दोनों साइड मल्टीप्लाई होगा ना, एक बार वी की इसके साथ एंड पी की बी के साथ, minus P B minus A B by V square equal to R T, ये टर्म आ गई, ठीक है। अब इस इक्वेशन पे इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिए, हम टू अप्रोक्सीमेशन यूज़ करेंगे। क्या, देखिए एक टर्म तो हम ये मान रहे हैं कि जो minus A B by V square है ना, इसको हम इग्नोर कर सकते हैं। कैसे, नेगलेक्ट कब कर सकते हैं हम इसको, देखिए ए एंड बी है, ये van der Waals constant है, इनकी वैल्यू बहुत स्मॉल है, वेरी स्मॉल, एंड जो वॉल्यूम है ये तो आप काफ़ी लार्ज है, वॉल्यूम इज वेरी लार्ज। अब देखिए ऊपर आपकी स्मॉल चीज़ है और नीचे आपकी कोई काफ़ी लार्ज चीज़ है, तो क्या आ जाएगी zero point zero something, means value बहुत ही कम वैल्यू आएगी, मीन्स छोटी वैल्यू आएगी, तो उसको आप इग्नोर कर सकते हैं। तो minus A B by V square, इस वैल्यू को हम नेगलेक्ट कर देंगे एट ऑर्डिनरी प्रेशर पे। तो इक्वेशन क्या बच गई आपके पास, P V plus A by V minus P B equal to R T, इसको हम नेगलेक्ट कर देंगे तब, ठीक है। एंड सेकेंड अप्रोक्सीमेशन हम देखेंगे, जब ideal gas क्या होती है, P V equal to R T, तो यहाँ से हम वॉल्यूम को पुट करेंगे आर टी बाई पी की टर्म में, ठीक है। अब हमने फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन लगाई तो क्या टर्म आ गया आपके पास, देखिए P V plus A by V minus P B equal to R T, हमने ये टर्म तो नेगलेक्ट कर दी, ठीक है। अब हमने सेकंड अप्रोक्सीमेशन में क्या था, volume is equal to R T by P, ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे तो कितनी आ गई, अब देखिए पी वी प्लस में ए, अब यहाँ पे वी की वैल्यू पुट करेंगे आर टी बाई पी, तो कितनी आ गई A P R T minus में B P is equal to R T, ठीक है। अब इक्वेशन इसको टू मान लीजिए। अब हम यहाँ से क्या करेंगे, पी वी की वैल्यू लिख लीजिए, क्या आएगी P V equal to R T minus, अब इनको इस साइड ले जाएंगे तो कितना आ गया minus P A by R T plus में बी पी। यहाँ से आप वॉल्यूम की वैल्यू निकाल लीजिए, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगी, पी से डिवाइड कर देंगे तो R T by P minus P से पी कट जाएगा, minus A by R T plus P, ठीक है। ये इक्वेशन थर्ड मान लीजिए। अब इस इक्वेशन को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे respect to temperature at constant pressure पे, तो क्या हो जाएगा कर्ल we, हम डिफ्रेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में करें, temperature, एंड कांस्टेंट क्या रख रहे हैं, प्रेशर, ठीक है।
अब देखिए आर बाई पी प्रेशर तो कांस्टेंट है, temperature का रिस्पेक्ट डेरिवेटिव डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या हो जाएगा वन, क्योंकि हमें पता है जैसे डिफ्रेंशिएशन तो आपको पता ही वो कैसे करते हैं, जैसे एक्स है उसका डिफ्रेंशिएशन करनी है तो कितना आ जाएगा वन ही आएगा एक्स का, तो तो सिंपल वैसे ही है, टी का क्या आ जाएगा वन, तो आर बाई पी टर्म बच गई। एंड नेक्स्ट क्या है आपका, ये है minus A by R T. देखिए ए बाई आर तो है आपका कांस्टेंट, नीचे क्या बच गया वन बाई टी, ऊपर ले जाएंगे तो इसको टी को माइनस वन लिख सकते हैं। डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो क्या होता है, हमारे पावर आगे आती है एंड एक बार माइनस होती है, तो टी माइनस टू, तो इसको minus one upon T square लिख सकते हैं। इसका डेरिवेटिव यहाँ पुट करेंगे तो माइनस माइनस प्लस, तो आर बाई पी प्लस में A by R T square, ठीक है। ये टर्म हमने कैलकुलेट कर ली, बी कांस्टेंट है, जीरो आ गया, तो R by P plus A by R T square. अब हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। देखिए आर टी बाई पी की वैल्यू क्या थी आपके पास, यहाँ से ये कैलकुलेट कर लीजिए आर टी बाई पी इस वैल्यू से, R T by P equal to V minus B plus A by R T. हमने इस इक्वेशन को ओनली रीअरेंज किया है, आर टी बाई पी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब हम यहाँ से आर बाई पी की वैल्यू ये निकालेंगे तो क्या हो जाएगी आपके पास, R by P is equal to V minus B, T से डिवाइड कर देंगे, टी प्लस में R by A by R T square. अब हम क्या करेंगे, जो ये आर बाई पी की वैल्यू निकली है ना, ये वैल्यू इस इक्वेशन में सब्सिट्यूट कर देंगे, तो क्या आ जाएगा आपके पास, curl V by curl T at constant pressure V minus B, ये वैल्यू हम पुट कर रहे हैं आर बाई पी की, ये वैल्यू यहाँ पे V minus B T plus A by R T square and plus A और बाई आर टी स्क्वायर आएगा तो कितना हो जाएगा two A by R T square. Direct लिख दूँ मैं, यहाँ पे कितना आ गया, क्योंकि एक R, A R by R T square ये था, एक ये हो गया, तो two A by R T square and V minus B, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, temperature को आप उस साइड ले जाइए, तो क्या हो जाएगा T into curl V by curl P at constant, यहाँ पे क्या था T at constant pressure V minus B plus में two A by R T, हम एक temperature इस साइड लगे। अब ये आपके पास एक थर्मोडायनेमिक रिलेशन होता है, वेल आपको पता है, यहाँ पे आपको ये याद रखना पड़ेगा क्योंकि इसकी वैल्यू आपको डायरेक्ट ये कैलकुलेट नहीं करके दिखाना कि कहाँ से आया, ओनली ये लर्न होना चाहिए आपको। देखिए V is equal to T curl V by curl T at constant pressure plus curl H by curl P T, ये टर्म आपको याद रखना पड़ेगा थर्मोडायनेमिक रिलेशन डायरेक्ट। अब हम इसमें ये जो T into curl V by curl T P है, ये वैल्यू सब्सिट्यूट करेंगे इस टर्म में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका we is equal to, ये वैल्यू हमने कैलकुलेट कर रखी है, T into curl V by curl T at constant pressure, ये वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा V is equal to V minus B plus कितना था आपका पास ए बी बाई नहीं two A, two A by R T plus curl H by curl P at constant temperature, ठीक है। अब हमने ये वैल्यू कैलकुलेट कर ली यहाँ से।
इसमें वैल्यू में पुट कर दिया। अब देखिए नेक्स्ट क्या जाएगा आपका, वी माइनस वी करेंगे तो वो तो जीरो हो गया। यहाँ से बी की वैल्यू निकाल लो आप, ये वैल्यू निकाल लो एंथैल्पी की, क्या हो जाएगी आपके पास, curl H by curl P at constant temperature is equal to कितना आ गया, B minus two A by R T. अब हमें पता है ये की वैल्यू क्या थी, जो जूल थॉम्सन कोफिशिएंट है म्यू जे टी, उसकी वैल्यू क्या आई थी आपके पास, ये हमने देखे थी। देखिए म्यू जे टी किसकी वैल्यू था, minus one upon C P curl H by curl P at constant temperature. अब हमने जो curl H by curl P T है ये वैल्यू आप यहाँ पे सब्सिट्यूट कर दीजिए। डेरिवेशन थोड़ा लार्ज हो जाएगा लेकिन सिंपल है, उसमें बस सिंपल आपको इक्वेशंस लेके चलनी थी, हमने कुछ भी नहीं किया, डायरेक्ट मल्टीप्लाई की, फिर हमने वी की value R T by P put किए हैं, डायरेक्ट अंदर डिफ्रेंशिएशन किया है सिंपल, फिर ये थर्मोडायनेमिक रिलेशन यूज करना, यहाँ पे वैल्यू सब्सिट्यूट किए हैं, ठीक है। अब हमने ये जो curl H by curl P T है ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा आपके पास, mu J T is equal to minus one upon C P, कितना आ गया, two A by R T minus B, ठीक है। अब हमने क्या किया, जूल थॉम्सन कोफिशिएंट की वैल्यू किसकी टर्म में निकाल दी, वंडरवाल कांस्टेंट की टर्म में। ए एंड बी क्या है यहाँ पे, वंडरवाल कांस्टेंट होते हैं, इनकी कुछ वैल्यू होती है, कांस्टेंट होते हैं, तो ये आ गया आपके पास। अब देखिए हमने देखा था कि ideal के केस के म्यू जे टी की वैल्यू क्या होती है आपके पास, जीरो, तो जिसको जीरो के इक्वल पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा, zero is equal to minus one upon C P two A by R T minus B, तो that mean two A by R T minus B is equal to zero. देखिए कंप्लीट भर गया आपको, बी इज इक्वल टू क्या वैल्यू आ गई आपके पास, two A by R T. अब inversion temperature T I schedule, तो किसकी वैल्यू क्या करेंगे, यहाँ से क्या आ गई, two A by R B, यही हमने लिखा था। तो inversion temperature की क्या वैल्यू निकाल दी हमने, two A by R B. क्या होता है आपका म्यू जे टी की वैल्यू जहाँ जीरो, जहाँ जो आपकी real gas है वो ideal की तरह बिहेव करने लग जाती है एंड कोई भी गैस ना तो वो हीटिंग शो करेगी ना वो कूलिंग, वो क्या होता है आपका inversion temperature. तो हमने क्या किया यहाँ पे, inversion temperature की वैल्यू निकाल दी, यहाँ से म्यू जे टी की वैल्यू निकाल दी in term of van der Waals constants. हाँ ठीक है, देखिए I hope आपको समझ आया होगा। Thanks for watching my channel.